ये है आज का pattern. Hello friends, welcome to my channel. आज हम पिंक कलर में आपने जैसे देखा ये वाला पैटर्न बनाने जा रहे हैं। तो इसके लिए हमें मल्टी फंदे कितने चाहिए? पाँच के मल्टीपल। हमने पाँच के मल्टीपल फंदे डाल लेने हैं और मैंने एक बेसिक रो डाल ली है, सिर्फ उल्टी, जो कि हमारी आ, क्योंकि मेरे फंदे पीछे से उल्टे आ रहे थे इसलिए मैंने एक रो डाल के हम सीधी तरफ से आगे, हमारे ये पैटर्न सीधी तरफ से ही स्टार्ट होगा। पांच के मल्टीपल फंदे लेने हैं तो फिर ये देखिए पहले फंदे को स्टिच करेंगे, दो फंदे हमने एक्स्ट्रा डाले हैं, दो फंदे हम उल्टे निट करेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पिछली तरफ, तीन फंदे सीधे। पैटर्न की फर्स्ट रो हमने दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। देखिए स्टार्ट हमने किया दो फंदे उल्टे से, दो फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे करते हुए हमने पूरी कर लेनी है। और हमने फाइव के मल्टीपल, पांच के मल्टीपल फंदे डाले हैं और दो फंदे हमने एक्स्ट्रा रखे हैं। तो फिर हमने देखिए दो फंदे उल्टे और तीन फंदे सीधे। तो फिर ऐसे ही फर्स्ट रो कंप्लीट कर लेते हैं, तीन सीधे, फिर दो उल्टे और फिर तीन सीधे। लास्ट में हमारे दो फंदे उल्टे रहने चाहिए, वो जो हमने दो फंदे एक्स्ट्रा डाले हैं। आगे सेकंड रो पैटर्न की उल्टी रो, इसमें हमने ये देखिए उल्टे पे उल्टा और सीधे पे सीधा। ये देखिए दो फंदे हमारे उल्टे इधर से सीधे आ रहे हैं, दो को सीधा, धागा अपनी तरफ, तीन उल्टे, धागा फिर इधर किया, दो सीधे, एक दो, फिर धागा अपनी तरफ और तीन उल्टे, वन टू थ्री। तो ऐसे ही हमने पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट करके मिलते हैं पैटर्न की थर्ड रो पर। हम आगे थर्ड रो पैटर्न के थर्ड रो पे सीधी साइड से दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे, इसके बाद धागा हम अपनी तरफ ही रखेंगे और ये जो तीन फंदे, ये जो हमारे तीन फंदे जिनको हमने सीधा बुना था, इनको भी हमने उल्टा ही निट करना। तीनों को तीनों, ये देखिए सिलाई डालेंगे, तीनों को उल्टा निट करेंगे, फिर यहाँ पे एक बल डालेंगे, फिर इन तीनों में से एक बार फिर निट करेंगे, हमारे हो गए वन टू थ्री, फिर एक बल डालेंगे और फिर तीनों में से एक बार निट करेंगे। ये हमने तीन में से पांच फंदे बना लिए और तीन में से पांच फंदे बनाने के बाद ये जो एक वाला फंदा हमारा, इसको हम यहाँ पे आगे ले आएंगे ऐसे, क्योंकि हमने अब इनको धागा हमारा आगे ही रहेगा। फिर हमने दो फंदे उल्टे निट कर लेने, वन टू, इसके बाद फिर देखिए धागा आगे तीन का, तीन फंदों में इकट्ठी सिलाई डाली, तीन का हमने एक बनाया, फिर धागा रैप किया, एक और, तीन हो गए, फिर धागा रैप किया, एक और, हमारे हो गए पांच फंदे। तीन में से हम पांच फंदे बनाते जा रहे हैं।
कुछ भी नहीं कर रहे, तीन में से पांच फंदे बना रहे हैं। फिर हमने दो फंदे उल्टे, वन और टू, फिर हमने एक और दो उल्टे, वन टू, फिर हमारा धागा आगे ही रहेगा और तीन का हमने वन टू तीनों का कर लेना एक। तीनों में से हमने पांच फंदे बनाने हैं, एक, दूसरा, तीन, चौथा और पांच। हमने तीन में से पांच फंदे बना लिए। फिर दो फंदे उल्टे और फिर हमने तीन में से पांच फंदे बना लेने। ऐसे ही हमने पूरी ये पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट कर लेनी है। पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट करके फिर मिलते हैं हम अपने पैटर्न की फोर्थ रो उल्टी साइड। दो, तीन, चार और पाँच। ऐसे ही हमने तीन में से सभी पांच फंदे बनाते चले जाना है। और ये देखिए, ये फिर दो उल्टे आ जाएंगे हमारे, फिर हमने तीन में से पांच बना लेने हैं। अभी हम आगे उल्टी रो पे, ये देखिए उल्टी रो में हमने ये देखिए फर्स्ट फंदे को स्टिच किया, दो फंदे हमने सीधे, दो सीधे धागा अपनी तरफ, दो फंदे हमने उल्टे, वन और दो, दो उल्टे और सॉरी दो हमने यहाँ पे फंदे उल्टे, एक और दो, दो उल्टे बुनने के बाद अब हमने ये जो हमारे फंदे रह गए हैं दो, इनका दो का एक कर लेना। फिर धागा इधर करेंगे, दो फंदे सीधे, वन दो, फिर धागा अपनी तरफ, ये देखिए एक फंदा उल्टा और दो फंदे उल्टे, दो फंदे उल्टे निट करने के बाद वन दो, इसके बाद हमने ये जो तीन फंदे हैं तीनों का एक कर देना। फिर धागा इधर, दो फंदे हमारे आ जाएंगे ये सीधे, दो फंदे सीधे। इसके बाद फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा हमारा उल्टा, दूसरा भी हमने उल्टा निट किया और ये जो हमारे तीन फंदे रह गए इन तीनों का हमने एक कर देना। फिर धागा इधर, दो फंदे सीधे, एक और दो, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, इसके बाद हमने तीन का एक कर देना। फिर धागा इधर, दो फंदे सीधे, एक और दो, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा हमने निट करना है, ये देखिए, और दूसरा फंदा हमने उल्टा निट करना है।
और इसके बाद हमने तीन का एक कर देना है। फिर धागा इधर और दो फंदे फिर हमारे सीधे लास्ट वाले फंदे को हमने स्टिच को सीधा या उल्टा जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप बुन सकते हो। ये देखिए, यही चारों हमने रिपीट करते जाना और हमारा ये देखिए पैटर्न बन के तैयार हो गया। ये देखिए, तो फिर से यही वाले चारों हम फिर रिपीट कर लेते हैं। तो ऐसे ही हमने सेम फर्स्ट फंदे को स्टिच करेंगे, दो उल्टे, धागा पीछे, तीन सीधे। ऐसे ही हमने यही चारों रिपीट करते जाना। फिर धागा अपनी तरफ, फिर दो फंदे उल्टे, धागा इधर, फिर हमने तीन फंदे सीधे। तो ऐसे ही हमने इस पैटर्न को बनाते जाना है। मैं ये पैटर्न थोड़ा सा बना लेती हूँ, फिर आप देखिए पैटर्न कैसा लगता है। देखिए हमारा पैटर्न बनकर तैयार हो गया। ये हमारे पैटर्न की फाइनल लुक है। देखिए पैटर्न कितना प्यारा बनकर आया। तो आप इसको किसी प्रोजेक्ट पे डाल सकते हो, सभी प्रोजेक्ट के लिए ये बढ़िया रहेगा। और आपको मैंने बता ही दिया कि बनाना भी इसको कितना आसान है। तो ये इसकी फ्रंट साइड है और इसकी बैक साइड है। और ये देखिए, ये हमारे पैटर्न की फाइनल लुक। तो बनाइए इस पैटर्न को और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Okay, bye bye, take care.